हेलो फ्रेंड्स, गर्मियों के मौसम में आपके गार्डन को खुशबुओं से महकाने वाला बहुत ही ज़बरदस्त प्लांट जिसे हम mogra jasmine के नाम से जानते हैं। इस Video में हम सीखेंगे कि अगर आपके mogra jasmine यानी बेले के पौधे पर फूल नहीं आ रहे हैं तो आप ऐसा कौन सा उपाय करें जिससे आपके मोगरे jasmine के पौधे पर भरकर फूल आएँ। इसलिए Video को पूरी ज़रूर देखिएगा। इस Video में मैंने इसकी खास केयर और fertilizer के बारे में आपसे शेयर किया है। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि इसे आप कब लगा सकते हैं। तो mogra jasmine के पौधे को आप पूरे ईयर लगा सकते हैं, ये आसानी से लग जाते हैं। इसकी कटिंग भी लगाई जाती है, लेकिन बरसात में इसकी कटिंग लगाएं, इसकी कटिंग ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होती है। बरसात में अगर आप लगाएं तो कुछ अच्छा रिजल्ट आपको मिल सकता है। अब आइए जानते हैं कि इसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए। तो दोस्तों हमेशा ही इसे आप वेल ड्रेन सॉइल में लगाएं। अगर इसे आप गमले में लगाना चाहते हैं, इसे वेल ड्रेन सॉइल अच्छी लगती है। एक भाग मिट्टी, एक भाग खाद और एक भाग सैंड उसमें ज़रूर ऐड करें, क्योंकि ये एक summer flowering plant है। ये विंटर में फ्लावरिंग नहीं करता है। बरसात के मौसम में ये पूरे समर और पूरे रेनी सीजन में फ्लावरिंग करता है। इसे हमेशा ही वेल ड्रेन सॉइल अच्छी लगती है। जब भी इसे आप लगाएं गमले में तो वेल ड्रेन सॉइल में ही लगाएं। अब आइए जानते हैं कि इसे धूप कितनी मिलनी चाहिए। तो दोस्तों ये एक summer season वाला प्लांट है, इसलिए इसे धूप तो चाहिए ही चाहिए। इसे आप हमेशा ही फुल सनलाइट में रखें। अगर इसे आप छाए में रखते हैं तो इसमें फूल नहीं लगेंगे, बहुत ही कम फूल लगेंगे। इस, ये फुल सनलाइट वाला प्लांट होता है। इसे आप हमेशा ही कम से कम चार से पाँच घंटे सुबह की धूप में रखें। अभी गर्मी के मौसम में आप जो दोपहर की तेज़ धूप होती है उससे आप इसे बचा कर रख सकते हैं। जो मॉर्निंग की ग्यारह बजे तक की धूप होती है, ऐसे सनलाइट में आप इसे रखें, ये आपको अच्छा ब्लूम देगा। क्योंकि इसे जब तक आप सनलाइट में नहीं रखेंगे तो आपको इससे फूल नहीं मिलेंगे। इसलिए आप ज़रूरी चीज़ यही जानें कि इसे फुल सनलाइट में रखना बहुत ही ज़रूरी है। उसके साथ साथ इसके, इसकी प्रूनिंग करना भी बहुत ज़रूरी है। फरवरी मार्च के महीने में इसकी आप हार्ड प्रूनिंग ज़रूर कर दें, क्योंकि जब तक इसकी आप प्रूनिंग नहीं करेंगे आपको फूल नहीं मिलेगा, क्योंकि नए ब्रांचेज में ही फूल आते हैं। जब तक आप इसे प्रून नहीं करेंगे, प्रून करने के बाद उसमें नए ब्रांचेज नहीं आएंगे तो आपको ये ब्लूम नहीं देंगे। उसके साथ साथ आप इसकी गमले की मिट्टी की टाइम टू टाइम गुड़ाई करते रहें। देखिए mogra jasmine plants के जो रूट्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा मिट्टी में डेवलप होते हैं, जिसकी वजह से मिट्टी के ऊपर रूट्स फैलने लगते हैं। तो टाइम टू टाइम इसकी मिट्टी की आप गुड़ाई करते रहें ताकि इसकी मिट्टी जो है वो सख्त नहीं रहे, क्योंकि इसके रूट्स जब ज़्यादा फैलते हैं तो मिट्टी को जकड़ लेते हैं, तो उससे आपका प्लांट का ग्रोथ रुक सकता है। तो इसकी गुड़ाई भी आप अच्छे करें। आप आइए जानते हैं कि इसमें fertilizer आप कौन सा दें। तो ये बनाना पील ऑर्गेनिक fertilizer जिसमें पोटेशियम होता है, उसके साथ साथ मैं डीएपी का यूज करता हूँ। ये डीएपी है, डाई अमोनियम फॉस्फेट जिसे कहा जाता है। मैं इसके दस से पंद्रह दाने लगभग एक दस से बारह इंच के गमले में हर पंद्रह दिन में यूज कर लेता हूँ और मुझे अच्छा रिजल्ट भी मिलता है, क्योंकि blooming के लिए ऑर्गेनिक fertilizer के साथ साथ कुछ केमिकल fertilizer का भी सहारा हमें लेना पड़ता है, क्योंकि मोगरा jasmine से हमें मात्र एक उद्देश्य फूल लेना ही है, तो आप केमिकल fertilizer का भी इस्तेमाल कर सकते हैं टाइम टू टाइम। मैं महीने में दो बार इसमें हर पंद्रह दिन में बनाना पील ऑर्गेनिक fertilizer लगभग डेढ़ से दो सौ एम एल और कुछ डी ए पी के दाने ज़रूर यूज कर लेता हूँ, जिससे मुझे अपने mogra jasmine के प्लांट पर काफ़ी अच्छा ब्लूम देखने के लिए मिलता है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे fertilizer होते हैं। इसमें फास्फोरस और पोटेशियम पौधों को मिल जाते हैं। उसके साथ साथ कोई भी fertilizer देने के बाद आप अपने jasmine plant के जो प्लांट में ज़रूर ही वाटरिंग कर दें। कोई भी fertilizer आप देने के बाद उसमें अच्छी तरह से वाटरिंग कर दें ताकि fertilizer अच्छे से मिट्टी में मिल जाए। उसके साथ साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जब आपके mogra jasmine के प्लांट के फूल ख़त्म हो जाएं, एक फूल खिलने के बाद झड़ जाए, तो आप उसकी सॉफ्ट प्रूनिंग ज़रूर करते रहें। लगभग दो पत्ते नीचे से आप जब सॉफ्ट प्रूनिंग करेंगे तो आपके उसके नीचे से ही नए नए ब्रांचेज शाखाएँ निकलती रहेंगी और फिर से वो आपका फूल देने के लिए तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसमें फूल लाने के लिए, दोबारा फूल लाने के लिए इसकी प्रूनिंग करने के बाद उसमें कोई खाद भी ज़रूर दे दें। सॉफ्ट प्रूनिंग ही करें, हमें हार्ड प्रूनिंग अभी नहीं करना है। हार्ड प्रूनिंग सिर्फ आप फरवरी के महीने में करें। तो सॉफ्ट प्रूनिंग जब आप करेंगे तो आपको फिर से दोबारा अपने mogra jasmine के प्लांट पर फूल देखने के लिए मिल सकता है। इसके साथ साथ आप अपने mogra jasmine के प्लांट में गर्मी के दिनों में एक बार कम से कम सुबह उस पर मिस्टिंग ज़रूर कर दें, पानी का छिड़काव ज़रूर कर दें, ताकि आपके प्लांट हमेशा हरे भरे रहें, उसमें फोटोसिंथेसिस की क्रिया काफ़ी अच्छी होती रहे। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। दोस्तों अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को आप लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। उसके साथ साथ मेरे चैनल simple home gardening को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ऐसे यूजफुल वीडियो के लिए। थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।